बारतिय सेना ने 1999 में जिस तरह के शौर्य और पराक्रम को मिसाल कायम की दुनिया आज भी उसे याद करती है वहीं पाकिस्तान इस जख्म को कभी नहीं बूल सका हर साल की तरह इस साल भी 26 जुलाई को कारगल विजय दिवस के तौर पर मनाया जा रहा है दरसल मैई से लेकर जुलाई तक चले इस युद्ध में 26 जुलाई को ही बारतिय सेना का उपरेशन विजय सफल हो गया इसलिए इस तिन को हम विजय दिवस के रूप में मनाते हैं बारती असेना ने गुरुवार को ही लद्दाक में विजय दिवस समारों की शुरुबात की वहीं बारती असेना ने इस समारों को दिखाने का मौका पाकिस्तान को भी दिया मामले से जुड़े अधिकारियों ने कहा कि 17,500 फीट की उचाई वाली पोस्ट से पाकिस्तान इस समारों का नजारा जरूर देख सकेगा दो चोटियों वाली पहाड़ी 53-53 जो उत्तरी दास के पास है वहीं से पाकिस्तान की सेना भी इस समारों को आसानी से देख सकेगी उन्होंने कहा वो लोग हमें देख रहे हैं उन्हें याद हो रहा होगा कि कैसे उन्हें हार का सामना करना पड़ा था और उन्होंने अपने सेनिकों के शवों को लेने तक से इंकार कर दिया बताने की पॉइंट 53-53 से पाकिस्तानी सेना श्रीनगर ले हाईवे का नजारा ले सकता है द्रास के पास लामो चेन की चोटी पर विजय दिवस समारो का आयोजन किया जा रहा है ये चोटी 11,500 फीट उची है रिटायर अधिकारियों, कारगिल के युद्धाओं और उनके परिवारों की उपस्तिती में कारगिल विजय दिवस की शुरुवात की गई इस समारों में सेना ने युद्ध को रिक्रियेट किया जिन चोटियों पर भारतिय सेना के जवानों ने बहादुरी दिखाई फिर से दिखाने की कोशिश की गई लामो चेन से 53-53 पॉइंट की दूरी करीबन 3 किलोमीटर है यह पोस्ट कई सालों से विवादत भी रही कहा जाता रहा है कि आखिर सेना ने इस पर कबजा क्यों नहीं किया हाला कि शीर सदिकारियों का कहना है कि यह विवाद बेकार का है यह LOC के दूसरी तरफ है और अगर इस पर कबजा करने की कोशिश की जाती तो यह अपने ही बनाए नियमों का उलंगन माना जाता एक अन्य अधिकारी ने कहा उन्हें पता है कि हम विजय दिवस मना रहे हैं हमें पता है कि वो लोग हमें देख रहे हैं क्योंकि पॉइंट 53-53 से यहां का सीधा व्यू मिलता है पताने कि 1999 के कारगिल युद में पाकिस्तान के चक्के छूट गए थे और भारतिय सेना ने उन्हें सभी भारतिय चोटियों से ख़देड भगाया था इस युद में 527 भारत के जवान शहीद हुए थे वहीं पाकिस्तान ने कभी इस पच्च संक्या में ये नहीं बताया कि उनके कितने सैनिक शहीद हुए लेकिन अर्माना जाता है कि उनके हजारों सैनिक तबाह हो गए थे विजर दिवस पाकिस्तान के ऑपरेशन बद्र की बेहौली की याद दिलाता है एक अधिकारी ने खहा पाकिस्तान के सैनिक इस समारों को देख कर यही सोच रहे होंगे कि कितना भी कोशिश कर लो परेडाम एक ही होने वाला है भारत की सेना आज बहुत ताकतवर है इसलिए पाकिस्तान की कोई दाल नहीं कलने वाली ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूजवल इंडिया